जय हिंद दोस्तों, मैं अभिषेक पटेल ReEducation IAS Academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अमर उजाला समाचार पत्र में आज एक न्यूज छपी है जो कि सभी LT Grade शिक्षक भर्ती की तैयारी करने वालों के लिए एक राहत भरी है, ठीक है। साथ ही जो लोग GIC parwakta भर्ती की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी ये न्यूज राहत भरी है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि बर्फ 2018 में आखिरी बार, ठीक है, बर्फ 2018 में आखिरी बार LT Grade शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन आया हुआ था, ठीक है। तब से लगभग पाँच साल हो गए, इस बीच कोई नई भर्ती LT Grade की नहीं हुई है, ठीक है। लेकिन अभी हाल ही में बीच में लगभग 6000 पदों के लिए 6000 पदों के लिए जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है उसको अधियाचन मिला हुआ है, ठीक है। इतने पदों के लिए भर्ती करानी है, लगभग 6000 पद उसमें है, ठीक है। इसी के साथ साथ GIC parwakta भर्ती के लिए भी लोक सेवा आयोग को अधियाचन मिल चुका है। लेकिन होता क्या है कि इसी बीच एक अन्य आयोग के बनने की प्रक्रिया शुरू होती है जिसका नाम है शिक्षक सेवा चयन आयोग। जब से ये आयोग बनने की प्रक्रिया शुरू हुई है तब से ये समझ नहीं आ रहा था कि LT Grade की जो परीक्षा है वो पहले की तरह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही कराएगा या फिर जो नया आयोग बन रहा है इसके बनने के बाद ये आयोग कराएगा। लेकिन कल उच्च शिक्षा मंत्री जो योगेंद्र उपाध्याय जी हैं, प्रयागराज में थे, उन्होंने ये बयान दिया है कि जो LT Grade की परीक्षा है तथा gic भर्ती परीक्षा है, उन दोनों की जो परीक्षा है उसको उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही कराएगा, पहले की बात, ठीक है। तो ये बात अब क्लियर हो गई कि LT Grade की परीक्षा तथा GIC parwakta भर्ती परीक्षा अब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही कराएगा, ठीक है। तो आइए हम इस न्यूज को पढ़ते हैं तथा जानने का प्रयास करते हैं कि इसमें क्या कुछ लिखा गया है। प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री ने स्पष्ट कर दिया है कि राजकीय इंटर कॉलेजों में शिक्षकों की भर्ती पूर्व की भांति पूर्व की भांति उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी ही कराएगा, ठीक है। कल उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय जी ने क्लियर कर दिया है कि जो LT Grade की परीक्षा है उसको कराने की जिम्मेदारी पूर्व की भांति उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ही रहेगी। मंत्री के इस बयान के बाद आयोग पर भर्ती जल्द शुरू कराने का दबाव बढ़ गया, ठीक है। भर्ती के लिए प्रतियोगियों के अलग-अलग संगठन आयोग में कई बार धरना प्रदर्शन कर चुके हैं। इस भर्ती को लेकर प्रतियोगी कई बार धरना प्रदर्शन कर चुके हैं। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को महीनों पहले LT Grade के शिक्षक के तकरीबन 6000 पदों का अधियाचन मिल चुका है, ठीक है। 6000 पदों का अधियाचन महीनों पहले मिल चुका है। आयोग को gic parwakta के रिक्त पदों का भी अधियाचन मिल चुका है। देखो, अधियाचन मिल चुका है आयोग को पहले से ही। अब आयोग को करना क्या था, नोटिफिकेशन निकालना था और भर्ती आगे बढ़ानी थी। लेकिन नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन की जब कवायद शुरू हुई तब राजकीय विद्यालयों और महाविद्यालयों में शिक्षक भर्ती को लेकर असमंजस की स्थिति थी। ठीक है, लेकिन क्या होता है कि जब से जो नया शिक्षक आयोग बनना था, ठीक है, शिक्षक सेवा आयोग बनना था, इसकी कवायद जब शुरू होती है तो ये चीज लटक जाती है कि नया आयोग कराएगा कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कराएगा। लेकिन कल ये बात क्लियर हो गई कि LT Grade की परीक्षा और GIC parwakta भर्ती परीक्षा जो है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही कराएगा। यह स्पष्ट नहीं था कि राजकीय शिक्षण संस्थानों में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही पूर्व की बात शिक्षक भर्ती कराएगा या नए शिक्षक सेवा चयन आयोग को इस भर्ती की जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। ठीक है, और आगे लिखा है कि आयोग में भी LT Grade शिक्षक भर्ती को लेकर उहापोह की स्थिति थी। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग से संबंधित विधेयक जो है वो सात अगस्त से शुरू होने जा रहे सत्र में पारित किया जाना है। अभी ये विधेयक पारित नहीं हुआ है, आगे जो सात अगस्त है इस सत्र में इसको पारित किया जाना है। ठीक है, विधेयक पारित होने के बाद आयोग LT Grade शिक्षक भर्ती शुरू करा सकता है, ऐसा अनुमान था। बुधवार को प्रयागराज आए उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने भी स्पष्ट कर दिया है कि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग केवल एडेड शिक्षण संस्थानों में ही शिक्षक भर्ती कराएगा। उन्होंने क्लियर कर दिया है कि जो नया शिक्षक सेवा चयन आयोग बन रहा है वो एडेड शिक्षण संस्थानों में ही शिक्षक भर्ती कराएगा। ऐसे में LT Grade शिक्षक भर्ती और प्रवक्ता gic भर्ती को लेकर किसी तरह का असमंजस नहीं रह गया है। ठीक है, और आयोग भी ये दोनों भर्ती जल्द शुरू कराने की का दबाव बढ़ गया। ठीक है, आयोग पर यह दबाव बढ़ गया क्योंकि अधियाचन मिल ही चुका है पहले से ही। ठीक है, अधियाचन की जरूरत है नहीं, अब इनको नोटिफिकेशन निकालना चाहिए, एग्जाम का डेट निकालना चाहिए तथा एग्जाम कराना चाहिए। LT Grade शिक्षक भर्ती का पिछला विज्ञापन पांच साल पहले मार्च 2018 में जारी किया गया था। इसके बाद LT Grade शिक्षक के पदों पर कोई नई भर्ती नहीं हुई है। प्रतियोगी छात्र संघ संघर्ष समिति मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे का कहना है कि LT Grade शिक्षक भर्ती के हजारों पद रिक्त पड़े हैं और आयोग को महीनों पहले अधियाचन भी मिल चुका है। जब उच्च शिक्षा मंत्री ने स्थिति स्पष्ट कर दी है तो आयोग को भर्ती शीघ्र शुरू करानी चाहिए। ठीक है, अब जब ये क्लियर हो चुका है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ही कराएगा तो फिर दबाव बढ़ेगा, धरना प्रदर्शन करके भी बच्चे उस पर दबाव डालेंगे कि ये भर्ती जल्दी हो। तो ये एक सुखद समाचार है जो लोग lt शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे थे या gic parwakta भर्ती की तैयारी कर रहे थे, तो लग जाए, हो सकता है आपको महीने दो महीने के बीच भीतर ही नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए। यदि इससे संबंधित कोई और न्यूज आती है पेपर में या कहीं पर, मैं आपको जरूर सूचित करूंगा। इसके लिए आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत।